नमस्कार मैं आश्री सिंग और आप देख रहें डेली इंसाइडर आज में को बताने जा रहे हैं कि फतेहिपूर में एक ऐसा इंकाउंटर हुआ जिसमें गव तसक्रों को फतेहिपूर पुलिस ने गिरापतार किया और उसको जेल भेजा हलाकि तीन आरोपी फरार हैं पुलिस उनकी परताल कर रहे हैं उनकी खोजबिन कर रहे हैं अब आपको बताते हैं कि इस पूरे घ्रकना क्रम में पुलिस ने किस तरीके सब भून का निभाई पुलिस ने पुलिस ने पुरी टीम बनाई और इस कंटेनर को पकरने के लिए पूरा अभियान शुरू किया इस अभियान में जो आरोपी थे उन्होंने पुलिस पर गोली फायर की अपने अवयत तमंचे से फायर जब हुआ तो पुलिस असहज हुई और उसके बाद पुलिस ने आत्म बक्षा में फायरिंग के जवाबी कारवाई की और इस जवाबी कारवाई में एक आरोपी के पै पार होने में उन्हों सफलता मिली लेकिन दूसरे आरोपी को भी फतेहफूर पुलिस ने आरेस्ट कर लिया तूची दूर पर करीब 500 से 700 मीटर की दूरी पर उसे फतेहफूर पुलिस ने गिरफतार किया और आपको बता दे कि पुलिस अधिक्षक उदे संकर सिंग के नित् वुँ अधिक्षक आपको बता दे कि अकसर पुलिस गुदवर करने में जो उनके चालक होते हैं उनको क्रेडिट देना बूल जाती है लेकिन यहां परहआसन हूँ और ऐसा इसली हुआ कि पूलिस अदिच्छक उदे संकर सिंग जब से फतेय पूर में आये उनका पूरा एक एक छूट छूट बात पर ध्यान है कि आखिरकार कोई बेंस चीज मिस ना होने पाई जिसमें किसी भी कांस्टेबल का योगदान सामीलो उसी के क्रम में जो कांस्टेबल चालक है अजीत जिद्यान सब्सक करते जिएiri लिए ही है और किस त्रीके एक पराद करते हैं क्या इनके उन्नाव से क्या संबंध है तो सीधी सी बात है यह पूरा जो गैंग है यह पूरा गैंग इसी तरह से संचालित होता है और बिहाल से ले करके उत्तर प्रदेशने अन्न राजियों में इनके पूरे तार बिचे हुए इसमें तीस वर्सी जो आरोपे बिल्कुल यू आरोपे जो पकड़ा गया है नवी दिनानुस का यह भी इसके और यह जो रहने वाला है रथेड़ी थाना नई बंडी मुझफर नगत एक ही जनपत के रहने वाले हैं अलग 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 थाना छेत्रों के हैं तीस वर्सी यू आरोपे इसमें इनके पास से 28 गववन्स एक कंटेनर तमंचा, कार्तूस, खोगा कार्तूस यह सारी चीजी इनके पास से अरेस्ट जो गिरपतार किये इनके पास से बरामद हुए है जिस आरोपी को पुलिस ने इंकाउंटर किया पुलिस अदिक्ष उदे संकर सिंग जिला स्पताल पहुंचे उसको देखे और उसके बाद उप प्याग राज का भी इसमें एक आरोपी सामिल है दूसरा है फिरोज पुत्र एजाज 89 लोहमंडी आगरा आप देखिए आगरा से ले करके उन्नाव उन्नाव से कानपूर कानपूर से फटेफुल प्याग और ब्याग यह पूरी चैन है जो उत्तर पुदेश की सीमा के साथ यूड़ी हुई और उसके बाद हर्यारा दिल्ली और राजी भी आता है राजस्थान भी आता है पंजाब याता है यह सारे जो आरोपी हैं इस तरीके से अपने अभियान को अंजाम देते हैं लेकिन फटेफुल पुलिस ने इनको धर्द होचा है अब आपको बताएं कि अ जो हनिया वारानसी में यह थाना आता है 2017 में मुकदमा दर्ज हुआ था हुसाइन गंज जो फतेःपुर में आता है 2021 में इसके खिलाब मुकदमा दर्ज हुआ था जैद पुत्र नम्यों निवासी यह जो पकड़ा गया है इसके खिलाब पुलिस ने भी पूरे एक प्रसरि 2021 में मलवा फतेःपुर 2022 में थाना थर्याव फतेःपुर 2022 में थाना नवाब गंज प्रयाग राज और साथी साथ 2021 में नवाब गंज के प्रयाग राज में इसके खिलाब मुकदमा दर्ज हुआ था इसी तरह जैद पुत्र असलब निवासी चफ्री थाना नवाब गंज प्रैयाग राज के खिलाब कई भर और ने में फ़रारहिव को वथा रहा है, आपको बता दे कि 2019 में थाना लंका है, जिला वाराणशी में इसके खिलाफ मुकद्मादर्ज हुआ था candi?! नाओ फोल सकति का हिल कम दर्ज हुल दे हुआ और 2 Bij Elder च All जो राय वरीली में आता है यहाँ पर 2022 में इसके खिला मुकदमा दर्ज़ किया गया था आपको बता दें कि 2022 में जब इसके खिला मुकदमा दर्ज़ कहए गया था पुलिस के बीच कही न कहीं यह सारे आरोपी फरार होते रहे हैं जमानत पर आते रहें और फिर अपराद करते रहें क्योंकि अगर ऐसा ना हुआ होता तो एक बार यह फिर से 28 गवंसों को ले करके इस तरीके से उन्नाव कानपुर फतेयपूर और प्रियाग राज होते हुए यह बिहार न जा रहा होता अब देखने वाल को कि फतेयपूर में लगातार गवंसों के समख्षण के लिए इनके आरोपियों के खिलाप जो भी जो भी गव तसकरी की चाहिए बात रही हो चाहिए जो गव मांस की बाचार व्यापार की बात रही हो इन्हें सभी के खिलाफ कारवाई हो रही है अब एक चीज हम आपको सुनाओं में बेहाद ही सांदार अपना रोल निभाया और इसी का इनको थर्याओं जिसी जगह पे जो हाइवे पर है लगातार ऐसी घटनाय होती रहती है और आपको बता दी के थर्याओं थाना च्छेत में लगातार करीब दो से तीन काउंटर अब तक हो चुके हैं और हस पर अक्सर इस तरीके की घटनाय देखने सुनने को मिलती रही है और यही कहा रहा है कि फतेहपुर पुलिस ने जो पूरा एक अभियान किया है वो कहीं ने कहीं गववन्स के तसकर है उन्हें पर एक बड़ा कुठारा घात माना जा सकता है यह जो पूरा मजिल गाउं तक आपको बता दे मजिल गाउं को लेख हम इस लिए कर रहे है क्योंकि मजिल गाउं में कभी पूरुल कुमार सिंग चवकी पुरभारी थे और अब उसके बाद यह जब थर्याओं में आ तो इनके पास जो इनका जो तंत्र है जो खुपिया तंत्र है वह बहत मजबूत रहा ह कि इनको एक बड़े गुडवर्टी काम्यावी हुई आपको बता दे कि फते पुर पुलिस अधिक्षक उदे संकर सिंग इस गुडवर्ट पर सभी पुलिस कर्मियों को उन्हें ने सुब कामना दी है और उमीर जयताइक इस तही के गुडवर्वर्ट आगे भी उतर रहें एक गिरोह के साथ मुडवेड की गई है थाना थरियाओ छेत्र में अपराधियों के द्वारा पुलिस पार्टी पर जानलेवा फायर किया गया आत्मरक्षार्थ की गई फायरिंग से एक अपराधी गयल हुआ है और इसमें एक मौके से फरार हुआ जिसको पुलिस के द्व गिरबतार कर लिया गया है अन्य इनके तीन साथ ही अभी फरार बताये जा रहे हैं जिनकी तलास की जा रही है उनलेखनी है कि इस गिरोह के द्वारा जनपद आगरा मुझफर नगर फिरोजाबाद प्रियाग राज वरार्सी में पूर में अपराध कारिद किये गये हैं ज के बिरुद जनपद वरार्सी, फतेपूर, फिरोजाबाद, मुझफर नगर में लगभग आधा दर्जन मुकद में दर्ज हैं और इनका यह इंटर स्टेट गैंग है जिसको पुलिस ने क्रैक करने में काम्यावी प्राप्त की है यह जैसा मैंने बताया जनपद उन्नाओं के बागर्मव छेत्र से इन्होंने गववन सी इपस्गों को इकठा करके कंटेनर में लादा और उसके बाद यह आंसोन अस्थान जनपद है बिहार में वहां के लिए जा रहे थे तो बिल्कुल आप हमारे साथ बने रहे है आगे भी देखते रहे है क्या कुछ अपडेट है डेली इंसाइडर साथ आप जुड़े रहे हैं और बने रहे हमें देजे ज्यादत नमस्कार यूपे और देश दुनिया की तमाम ताजातरीन ख़वरों के लिए गूगल प्ले स्टोर से आज ही डाउनलोड करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज चैप डेली इंसाइडर